Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, आज अपने डिस्कस करने वाले हैं कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती, यानी कि कंप्यूटर टीचर की जो वैकेंसी राजस्थान में है उसी के रिगार्डिंग अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ, कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती में जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं, अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो प्रोसेस है वो कब तक स्टार्ट होगी, इसी बात को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट जो है वेट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अपने उसके रिगार्डिंग भी डिस्कस करने वाले हैं और साथ में ही जो स्टूडेंट जिनके मार्क्स यहाँ पे अगर अपनी बात करें 38, 39 थे, लेकिन उनका किसी रीज़न की वजह से यानी कि अच्छी तैयारी के बावजूद भी उन स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं हुआ, 40 परसेंटेज का जो क्राइटेरिया है वो पास नहीं कर पाए और कुछ नंबर की वजह से वो रह गए। अब स्टूडेंट चाहते हैं कि इसमें जो स्थिरता है वो दी जाए, यानी कि जो 40 परसेंटेज वाला जो आपका क्राइटेरिया है उसको कुछ कम कर दिया जाए ताकि जो स्टूडेंट यहाँ पे कुछ मार्क्स से रहे हैं उनको भी सिलेक्ट कर लिया जाए। उसके रिगार्डिंग भी अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक इशू जो है स्टूडेंट को आ रहा है ओबीसी का, और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है इनका जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसको लेकर भी बहुत सारे स्टूडेंट जो है परेशान है कि जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब स्टूडेंट को जो है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कास्ट सर्टिफिकेट की वजह से बाहर ना कर दिया जाए, क्योंकि यहाँ पे एक रूल जो है इन्होंने बताया है कि जो आपकी आवेदन की फॉर्म भरने की आवेदन की लास्ट डेट है उससे पहले का आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर। एससी और एसटी कैटेगरी के अंदर ऐसा कोई भी रूल नहीं है क्योंकि उनकी वैलिडिटी जो है लाइफ टाइम होती है, इसलिए उनके लिए ये रूल जो है लागू नहीं है। बट यहाँ पे जो स्टूडेंट सबसे ज़्यादा परेशान है वो है ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट, क्योंकि उनको लग रहा है कि उनको जो है कास्ट सर्टिफिकेट की वजह से बाहर ना कर दिया जाए। उसके रिगार्डिंग भी अपने डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, उपेन यादव जी जो है इन्होंने ट्वीट करके बताया है कि राजस्थान सरकार को कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती में स्थिरता देनी ही पड़ेगी, क्योंकि अभ्यर्थियों की कोई गलती नहीं है, गलती बोर्ड की है जिन्होंने पेपर कठिन बनाया। तो ये मान सकते हैं कि पेपर का लेवल बहुत ही आपका हार्ड रखा गया था, पॉसिबिलिटी है आपकी यहाँ पर जो स्थिरता है वो दी जाएगी जहाँ तक लगता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये भी चाहते हैं कि वापस से आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवा लिया जाए जो बची हुई पोस्ट है आपकी, यानी कि अगर अपनी बात करें तो लगभग यहाँ पे 3000 पोस्ट जो है बची हुई है। अब जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम भी कुछ स्टूडेंट जो है जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स में कमी की वजह से बाहर कर दिए जाएंगे, है ना, तो उसकी वजह से भी कुछ पोस्ट खाली रहेगी। तो यहाँ पर मानकर चलो आप 3000 से लगभग 4000 तक पोस्ट आपकी खाली रहने वाली है। तो इस पे जो है बोर्ड ही डिसाइड करेगा कि आपको स्थिरता देनी है या फिर वापस से आपका एग्जाम जो है वो करवाया जाएगा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट का मानना है कि इसमें स्थिरता दी जाए 40 परसेंटेज और 35 परसेंटेज जो क्राइटेरिया है S C S T category के लिए, उस क्राइटेरिया को कम कर दिया जाए, है ना। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी तो लग रही है फ्रेंड्स कि आपका जो यहाँ पे स्थिरता है जो इस एग्जाम में वो दी जाएगी, क्योंकि पेपर का लेवल जो है बहुत ही ज़्यादा हार्ड रखा गया था, उसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जो है बहुत ही कम मार्क्स से इस एग्जाम में बाहर हो गए। पॉइंट्स के अंदर भी बहुत सारे स्टूडेंट बाहर हुए हैं।
क्योंकि सेकंड जो पेपर था ना कंप्यूटर वाला, बेसिक कंप्यूटर का, है ना, वो बहुत ही ज़्यादा लेवल का था और उसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट जो है फोर्टी परसेंटेज के अराउंड में, यानी कि थर्टी नाइन पॉइंट समथिंग कुछ स्टूडेंट के मार्क्स है, फिर भी वो इस एग्ज़ाम से और इस वैकेंसी से मतलब बाहर हो चुके हैं ना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखते हैं बोर्ड क्या डिसाइड करती है। अगर आपकी यहाँ पे वापस से वैकेंसी आती है, यानी चार हज़ार पोस्ट पे अगर आपकी वापस से वैकेंसी आती है तो भी आपको फ़ायदा होगा, और अगर आपको स्थिरता दी जाती है तो भी आपकी तैयारी जो है बेटर है, तो आपको इसमें भी फ़ायदा होने वाला है। बाकी फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि आईए की जो वैकेंसी है राजस्थान के अंदर आईए की वैकेंसी भी आने वाली है, लगभग तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार पोस्ट तक आपकी ये वैकेंसी आने वाली है। तो आपको उस की भी अच्छे से तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि उसका जो लेवल है ना वो भी सेम ही है, उसका लेवल भी सेम ही है, बल्कि उसका लेवल जो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का जो पेपर था उससे कम ही रहने वाला है। आप उसका सिलेबस देखना, उसका जो सिलेबस है वो इसके कंपैरिजन में कम है, क्योंकि इसके अंदर प्रोग्रामिंग का पार्ट ज़्यादा था। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर जो पेपर था इसके अंदर आपका कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में प्रोग्रामिंग का पार्ट ज़्यादा था, इसलिए जो आईए वाला जो पेपर है इसके अंदर प्रोग्रामिंग का पार्ट नहीं है। बाकी फ्रेंड्स मैं पूरा जो पेपर है ना वो मैं आपको एनालिसिस करके बता दूंगी किस प्रकार से आपको इस आईए एग्जाम के लिए तैयारी करनी। तो फ्रेंड्स एक जो है यहाँ पे आई का 2018 का जो पेपर का लेवल था ना उसको देखकर मैंने यहाँ पर राजस्थान जीके और इंडिया जीके के जो किस प्रकार से पैटर्न रखा गया है उसके रिगार्डिंग भी आपको एक वीडियो जो है प्रोवाइड करवा दी है। तो आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देखना, ठीक है। मैं स्पेशल जो है आईए एग्जाम के लिए स्पेशल प्लेलिस्ट जो है वो आपको बनाकर दे दूंगी, ताकि आपको एग्जाम का लेवल जो है सबसे पहले आपको पता करना होगा, ठीक है। साथ में ही फ्रेंड्स यहाँ पे जो है माना जा रहा है कि स्थिरता मिलेगी, तो अगर स्थिरता मिलती है तो भी बेटर है, क्योंकि उन स्टूडेंट का यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा जिनका मार्क्स यहाँ पे फोर्टी परसेंटेज के अराउंड में है। अगर ऐसा होता है कि वापस से आपका एग्जाम होता है जो बची हुई पोस्ट है, फिर भी फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि आपकी तैयारी जो है बेटर है। और इसके साथ में ही आईए और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की जो बची हुई पोस्ट है उनके लिए आप अच्छे से तैयारी भी कर सकते हैं ना। अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट यहाँ पे ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट की वजह से जो स्टूडेंट परेशान है उनके लिए अगर अपने देखें तो यहाँ पे चयनित अभ्यर्थियों को बाहर नहीं होने देंगे। साथ में ही अगर अपने आप यहाँ पर देख सकते हैं कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती में रिक्त पदों पर स्थिरता देने और ओबीसी ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट की वजह से किसी भी अभ्यर्थी को बाहर नहीं करने, कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती में चयनित अभ्यर्थी जो उनको जल्द से जल्द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाकर नियुक्ति देने से संबंधित इन्होंने बताया है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो कम्प्यूटर अनुदेशक भर्ती से संबंधित है वो सभी स्टूडेंट अपने डॉक्यूमेंट्स अच्छे से तैयार कर ले, क्योंकि अक्टूबर जो मंथ है उसके अंदर कंफर्म है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्टिंग जो यहाँ पे वीक रहेगा उसी के अंदर ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो अच्छे से तैयार करने हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स अगर अपनी यहाँ पे बात करें ओबीसी और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो स्टूडेंट है और जिनका कास्ट सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा पुराना है, उनके पास जो है आवेदन की तिथि से, आवेदन की तिथि से पहले का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है या है तो वो तीन साल से भी ज़्यादा पुराना है, क्योंकि जिनका तीन साल तक का है वो तो एफिडेविट लगा के शपथ पत्र लगाकर जो है चला लेंगे, लेकिन जिनका बहुत ज़्यादा पुराना है उन स्टूडेंट को इतना करना है, यहाँ पर आपको दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार बाईस का कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है आपको, ठीक है। न्यू कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लेना और जितना आपके पास पुराना है ना वो अपने साथ में लेके जाना है आपको, और साथ में आपको शपथ पत्र यानी कि एफिडेविट लगाना है, ठीक है। इतना काम करना है आपको। तो इन स्टूडेंट को यहाँ पर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपको यहाँ पर इस भर्ती से बाहर कर दिया जाएगा, कास्ट सर्टिफिकेट की वजह से आपको बाहर नहीं किया जाएगा, आप इस टेंशन से फ्री रहें, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं सूचना सहायक और प्रोग्रामर की विज्ञप्ति जल्द से जल्द जारी करवाने के लिए ज्ञापन सौंपा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं सूचना सहायक की जो भर्ती है वो आपकी आने वाली है और लगभग आप मान कर चलो तीन हज़ार के अराउंड में आपकी पोस्ट रहेगी। वहीं पर प्रोग्रामर की जो भर्ती है इसके अंदर लगभग बताया जा रहा है कि ढाई सौ पद के लिए वैकेंसी रहेगी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी जो है IT sector के अंदर ये दोनों आने वाली है। तो आपको अच्छे से जी जान से जो है इन दोनों वैकेंसी के लिए तैयारी करनी है। और फ्रेंड्स जैसे ही कोई नोटिफिकेशन सूचना सहायक भर्ती के रिगार्डिंग आता है तो मैं आपको इसी चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवा दूंगी। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। जैसे ही कोई भी स्टडी ओरिएंटेड इन्फॉर्मेशन मिलती है तो वो आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहेगी, ठीक है। और फ्रेंड्स साथ में ही अपने तो फ्रेंड्स यहाँ पर सूचना सहायक जो वैकेंसी है इसकी अगर अपनी बात करें तो जो है यहाँ पे राजस्थान जीके और इंडिया जीके का लेवल क्या रखा गया है उसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बना दी है, तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो ज़रूर देखना फ्रेंड्स। और साथ में ही फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि सूचना सहायक की जो वैकेंसी है ना इसके अंदर जो कंप्यूटर का जो पोर्शन रखा गया है उसका लेवल क्या रहेगा वो भी अपने डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि इसमें जो बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर वाले जो स्टूडेंट है वो लगभग इस वैकेंसी के अंदर फॉर्म फिल करेंगे जिन भी स्टूडेंट का कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में सिलेक्शन नहीं हुआ है और उनकी अच्छी तैयारी थी। तो क्या इसमें भी जो लेवल है वो बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर जैसा ही रहेगा कंप्यूटर सेक्टर का, तो उसके रिगार्डिंग भी अपने डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसका जो सिलेबस है उसमें प्रोग्रामिंग आपका जो पार्ट है वो नहीं रखा गया इतना, है ना। तो 2018 का जो पेपर है ना उसके लेवल के साथ में अपने कंपेयर करेंगे 2022 के अंदर इसका पैटर्न किस प्रकार से रह सकता है ना। और फ्रेंड्स ये वाली जो वैकेंसी है ये सीईटी के जो है सीटी से बाहर है है ना? तो इसका ये भी बेनिफिट रहेगा और बहुत सारी वैकेंसी जो है सीटी के अंदर इंक्लूड की गई है तो उसके कारण जो डिले है वो हो जाएगा उन वैकेंसीज के अंदर। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होने वाला, जब आपकी विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी तो बहुत ही कम टाइम आपको मिलेगा। तो आपको अभी से इस वैकेंसी के लिए अच्छे से तैयारी करनी है। और फ्रेंड्स, अगर यहाँ पर बात करें document verification basic computer instructor की तो उसके अंदर जो मेन मेन डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन कौन से तैयार करने हैं आपको, उसके रिगार्डिंग भी अपने अलग से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है।